Hello everyone, welcome to eLearnam। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे topic by shorting of 15 year question for general aptitude regarding CSIR-UGC NET Life Science examination. इससे पहले हमने अप टू यूनिट 13 डिटेल में बात करी थी, तो अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो पहले जाके आप उन वीडियोस को देख लीजिए। और आज हम बात करेंगे जनरल एप्टीट्यूड के बारे में। तो इस तरीके से CSIR के syllabus में जो जो हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं वो आज की इस वीडियो के साथ कवर हो जाएंगे। अब आपको पता होगा जो एग्जामिनेशन है वो बेसिकली 3 सेक्शन में डिवाइड होता है, part A, part B and part C. जो पार्ट ए होता है उसमें जनरल एप्टीट्यूड पूछा जाता है। तो इस वीडियो में क्या-क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक है जनरल एप्टीट्यूड के लिए वो हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और जो हमारा पार्ट बी होता है और पार्ट सी होता है वो बेसिकली सब्जेक्टिव होता है। तो उसके लिए जो हमारी प्रीवियस वीडियो है जहाँ पर हमने 13 यूनिट की डिटेल में बात करी थी, आप उन प्रीवियस वीडियो से उन सारे सब्जेक्टिव के इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर कर सकते हैं। अब बहुत से कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जिनका ये क्वेश्चन था, मैंने पहले भी ये बात मेंशन करी थी कि उनका point one percentile, point two percentile, point three percentile से हमेशा नेट या जेआरएफ रुक जा रहा है। या बहुत से बिगनर कैंडिडेट हैं जिनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि उनको अपनी प्रिपरेशन कैसे करनी है, उनको पहले, अ, कौन से टॉपिक्स पढ़ने चाहिए, कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं, कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो पहले टारगेट कर सकते हैं। तो ऑनेस्टली गाइज ये जो सीरीज़ है जिसमें हमने टोटल 14 वीडियोस को अपलोड करा है, ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगी। तो आप एक बार जाके इन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा, इंपॉर्टेंट टॉपिक नोट डाउन कर लीजिए और अपनी प्रिपरेशन को जो है आप शुरू कर सकते हैं। सेकेंड थिंग इज दैट जो एनिमल फिजियोलॉजी थी यूनिट 7, उसकी जो हमने शॉर्टिंग करी थी वो सिस्टम के अकॉर्डिंग करी थी। मीनिंग जैसे अभी तक 15 ईयर के एनालिसिस के बाद सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आए थे वो आए थे नर्वस सिस्टम से, फिर कार्डियोवास्कुलर सिस्टम था, फिर एक्सक्रीटरी सिस्टम था। लेकिन बहुत से कैंडिडेट थे जिनका ये क्वेश्चन था कि हम उसको दोबारा क्या शॉर्टलिस्ट कर देंगे, सब टॉपिक में डिवाइड कर देंगे। तो eLearnam आपके लिए एक सीरीज़ लेके आएगा यूनिट, अ, 7 के लिए या एनिमल फिजियोलॉजी के लिए। जैसे अगर हम नर्वस सिस्टम की बात करें तो डेफिनेटली उसमें कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं, जैसे आपका एक्शन पोटेंशियल हो गया, सेंट्रल नर्वस सिस्टम हो गया, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम हो गया। तो इस तरीके से जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है पूरे एनिमल फिजियोलॉजी में वो हम कवर करेंगे। तो एक सीरीज होगा एनिमल फिजियोलॉजी का जो इसी यूट्यूब, अ, चैनल पे रिलीज होगा, जहाँ पर जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे, अ, यूनिट 7 के रिगार्डिंग वो हम आपको यहाँ पे पढ़ा देंगे। थर्ड थिंग इज दैट बहुत से कैंडिडेट का ये भी क्वेश्चन था क्या हम GATE के लिए भी इस तरीके की सीरीज लेके आएंगे इंपॉर्टेंट टॉपिक की। सो डेफिनेटली यस, उसके लिए भी हम आपको हर एक टॉपिक, अ, इंपॉर्टेंट टॉपिक हर एक सब्जेक्ट के लिए बताएंगे। सबसे पहले हम GATE LIFESCIENCE की बात करेंगे जिसमें डिफरेंट सब्जेक्ट होते हैं, जैसे आपका biochemistry है, बॉटनी है, जूलॉजी है, माइक्रोबायोलॉजी है, बायोटेक्नोलॉजी है। तो उन सारे सब्जेक्ट के लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो हम आपको डिटेल में बताएंगे। उसके बाद हम GATE BIOTECHNOLOGY के भी इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे। तो आप एक काम करिएगा कि एक बार इस वीडियो के कमेंट में हमें ज़रूर बता दीजिएगा कि आप पहले क्या पढ़ना चाहते हैं, आपको पहले एनिमल फिजियोलॉजी पढ़नी है या आपको GATE के बायोटेक्नोलॉजी और GATE LIFESCIENCE के इंपॉर्टेंट टॉपिक चाहिए हैं।
According to your convenient we will upload it. अगर आपको पहले GATE के इंपॉर्टेंट टॉपिक चाहिए तो हम उनको अपलोड कर देंगे, और अगर आपको सीरीज या फिर एनिमल फिजियोलॉजी डिटेल में पढ़नी है तो वो वाली सीरीज हम पहले लेके आएंगे। तो आज की वीडियो हमें क्या बात करनी है, topic by shorting of 15 year question for general aptitude. तो फटाफट इसको हम शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम syllabus के बारे में, ठीक। तो हमारा जो जनरल एप्टीट्यूड है उसमें टोटल 4 सेक्शन है, numerical ability, reasoning, graphical analysis and general science. अब आप देखेंगे कि इसमें काफ़ी सारे टॉपिक्स हैं आपको प्रिपेयर करने के लिए। तो सबसे पहले हमारे माइंड में क्या क्वेश्चन आता है, how to prepare. अब मैंने देखा है जो हम बायोलॉजिकल साइंसेज वाले स्टूडेंट होते हैं, हमारा 36 का आंकड़ा होता है जनरल एप्टीट्यूड के साथ या मैथमेटिक्स साइंस के साथ, हमें कुछ खास पसंद नहीं है इसको पढ़ना। तो हमारे माइंड में सबसे पहले क्वेश्चन आता है how to prepare. अब प्रिपेयर हमें कैसे करना है, स्मार्ट अप्रोच के साथ। हम सारे टॉपिक्स तो पढ़ेंगे भी नहीं, हम खाली उन टॉपिक को यहाँ पे टारगेट करेंगे जो मोस्ट फ्रिक्वेंट टॉपिक हैं। और ये जो मोस्ट फ्रिक्वेंट टॉपिक है इनसे हर एक ईयर कोई ना कोई क्वेश्चन पूछा गया है। तो सबसे पहले हम मोस्ट फ्रिक्वेंट टॉपिक की बात कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने टोटल आपको 13 टॉपिक मेंशन करे हैं। अब इन 13 टॉपिक्स को देख के आप डर मत जाइएगा। एक्चुअली क्या किया था मैंने कि टॉपिक्स को भी सब टॉपिक्स में डिवाइड कर दिया है, इसीलिए आपको लग रहा होगा कि ये काफ़ी सारे टॉपिक्स हैं। बाकी ये टॉपिक्स नहीं है, सब टॉपिक हैं, बहुत छोटे छोटे से टॉपिक हैं, आप इजीली इनको प्रिपेयर कर सकते हैं। तो बिल्कुल डरिएगा मत, ये बहुत छोटे छोटे से टॉपिक्स हैं। तो इसमें टोटल कितने 13 टॉपिक्स हैं। अब 13 टॉपिक्स में पहला है मेंसुरेशन, इसे 57 क्वेश्चन अभी 15 ईयर में पूछे गए। Geometry 54 question, time speed and distance 40 questions, physical phenomena 35 question, number and simplification 32 question, stat and probability 32 question, equation 28 question, general biology 19 question, miscellaneous 19 question, calendar and clock 14 question, selection board based on given condition 13 question, trigonometry 12 question, histogram 12 question. तो आपने देखा ये जो टोटल 13 टॉपिक्स हैं ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, मोस्ट फ्रिक्वेंट टॉपिक हैं, तो आपको इनको सबसे पहले प्रिपेयर कर लेना है। फिर सेकंड आपके टॉपिक आएंगे medium frequent topic. Medium frequent topic पे अगेन मैंने आपको 12 टॉपिक मेंशन करे, तो ये भी सारे सब टॉपिक्स हैं, बहुत छोटे टॉपिक हैं, आप इजीली इनको प्रिपेयर कर लेंगे। तो 12 टॉपिक्स में कौन कौन से टॉपिक्स हैं? पहला है आपका जनरल केमिस्ट्री, जिससे अभी तक 11 क्वेश्चंस पूछे गए हैं। Number series 11 question, alpha numeric sequence puzzle 11 question, line graph 11 question, distance and direction से 10 क्वेश्चन है, percentage, profit and loss, sequence and series, permutation combination, set theory and function, symbol series, coding and decoding, इनसे जो है 8 8 क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो आपके 13 जो टॉपिक्स बनेंगे वो बनेंगे मोस्ट फ्रिक्वेंट टॉपिक, और जो आपके 12 टॉपिक्स हैं वो हैं आपके मीडियम फ्रिक्वेंट टॉपिक्स। इस तरीके से टोटल आपके पास 25 टॉपिक्स हैं, और ये 25 टॉपिक नहीं, बेसिकली सब टॉपिक हैं, तो ये आपको प्रिपेयर करने हैं। तो आप अपने कन्वीनियंट से आपको जो टॉपिक अच्छा लग रहा है इनमें से अगर आपको कुछ टॉपिक आइसोलेट भी कर देने तो आप कर सकते हैं, लेकिन मोस्ट फ्रिक्वेंट टॉपिक से आप कुछ भी आइसोलेट मत करिए।
ये वो तो आपको प्रिपेयर करनी ही है, मीडियम फ्रिक्वेंट टॉपिक को भी आपको प्रिपेयर करना है। अगर इसमें आपको लग रहा है कि कोई टफ है, आप नहीं कर पा रहे, तो इसमें से भले आप कोई आइसोलेट कर सकते हैं, लेकिन आपको जो आपका मोस्ट फ्रिक्वेंट टॉपिक है उनको पढ़ लेना है। और अगर आप पूरा पढ़ पा रहे हैं तो 25 टॉपिक आप पूरे प्रिपेयर कीजिएगा। फिर हम बात कर लेते हैं लेस फ्रिक्वेंट टॉपिक पे। लेस फ्रिक्वेंट टॉपिक पे यहाँ पर मैंने टोटल 15 टॉपिक्स को मेंशन करा है। इसमें आपका पाई चार्ट है 7 question, ranking and arrangement 6 question, mixture and alligation 5 question, time box 5 question, work energy and power 4 question, acid base 4 question, average 4 question, physical world and measurement 3 question, family based puzzle 3 question, chemical phenomena 2 question, ratio and proportion 2 question, mix 2 question, syllogism 2 question and pie chart जो है 2 क्वेश्चन। तो ये टोटल आपके 15 टॉपिक हैं जो लेस फ्रिक्वेंट टॉपिक की कैटेगरी में है। फिर again less frequent topic second जो है उसमें फिर से 6 टॉपिक हैं, जिसमें आपका सिंपल इंटरेस्ट है, कंपाउंड इंटरेस्ट है, लेटर सीरीज है, मिसिंग है, पजल है, team formation and, uh, selection puzzle. तो इन सारे टॉपिक से ये जो 6 टॉपिक है एक एक क्वेश्चन ही आया है। तो अभी आपको करना क्या है, आपका जो लेस फ्रिक्वेंट टॉपिक है उनको आप रख दीजिए साइड में, जो आपका मोस्ट फ्रिक्वेंट टॉपिक है आप उनको प्रिपेयर कर लीजिए, जो आपका मीडियम फ्रिक्वेंट टॉपिक है आप उनको भी प्रिपेयर कर लीजिए। उससे होगा क्या कि जो CSIR का क्वेश्चन पेपर है उसमें पार्ट ए में 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको करने कितने हैं, आपको केवल 15 क्वेश्चन ही करने हैं। तो इस तरीके से आपको चूज करने के लिए मिल जाता है। अगर आप केवल मोस्ट और मीडियम फ्रिक्वेंट टॉपिक को भी पढ़ ले रहे हैं तो आप ये मान के चलिए आप सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाएंगे अपने 15 ही क्वेश्चंस को। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चाहे आप GATE की बात कर लीजिए, CSIR, icmr, DBT, जिसमें भी जनरल एप्टीट्यूड पूछा जाएगा तो आप उनको इजीली, अ, अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो आपको करना क्या है, ये सारे टॉपिक्स प्रिपेयर कर लेने हैं। तो आज की इस वीडियो के साथ हमारी ये जो सीरीज़ है CSIR के लिए जो जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो हमने डिटेल में कवर कर ली और हमारी सीरीज़ जो है कंप्लीट हो गई है। तो I hope कि ये वीडियोस आपके लिए पसंद आई होंगी। अगर ये वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल थी तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। एक बार आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दीजिए कि अपकमिंग आप कौन सी सीरीज़ चाहते हैं। आपको पहले GATE LIFESCIENCE और बायोटेक्नोलॉजी के इंपॉर्टेंट टॉपिक चाहिए हैं या फिर आपको एनिमल फिजियोलॉजी की सीरीज़ डिटेल में पढ़नी है। According to your convenient we will upload it. तो आप हमें एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर ये बता दें। तब तक के लिए इन सारे टॉपिक्स को नोट डाउन कर लीजिएगा, अच्छे से प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए, रिवाइज कर लीजिए, रिकॉल कर लीजिए। Thank you for watching.